प्रीय दोस्तों, मैं सबसे पहले आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ जो ब्यक्ति सारीक स्रम कम करते हैं जो परदूसर के बाता बर्ण में रहते हैं जो हमेशा कुर्सी पर बैट कर काम करते हैं जो दूसित खाना खाते हैं वो यदि बिमार होते हैं तो कारण जान पड़ता है लेकिन हमारा किसान जो सुध्य वाता वर्ण में रहता है सार्रिक स्रम भी करता है वो बिमार होता है क्यों यदि हम इतिहास में जाकर देखें तो पहले के किसान ज़्यादा काम करते थे ज़्यादा भोजन करते थे और उसे पचा लेते थे इसलिए वो स्वस्थ रहते थे तो पहले के अपेक्छा सारणीक स्रम बहुत कम हो गया है। हर किसान भी मसीन पर निर्भर हो चुका है। चुकि मैं भी एक किसान हूँ, इसलिए किसान की हर परिस्थितियों से वाकिफ हूँ। किसान कुछ अन्जानी सी गलतियां कर रहा है जिनके कारण किसान बिमार हो रहा है अस्वस्त हो रहा है दोस्तों हर किसान गर्ब से कहता है कि हमारे यहां दूद की सालों भर बेवस्था रहती है हम लोग दूद बेचते नहीं दूद खाते हैं बहुत सारे किसान मीट खाने के दिए सौकीन रहते हैं दूद और मीट इतना पौश्टी कहार है कि लोग खाते हैं तो खुब खाते हैं और अक्सर लोग रात्री में खाते हैं रात्री में खाने के बाद तुरंत बेड़ पर सोने चले जाते हैं यही मेन कारण बन जाता है अस्वस्त रहने का अब मैं जो बात बताने जा रहा हूँ वो मुटापे से पिरित जिनका वजन अधिक है जो गैस से पिरित है या अन्यरोग से पिरित है उनके लिए स्पेसल है वो क्या क्या गलतिया करते हैं आप अपने घर दूद की सालो भर बेवस्था रखते हैं तो समझे दूद की नहीं आप अपने घर रोग की ब्यवस्था किये हैं। आप संध्या समय दूद, चीनी, अंडा, मांस खाते हैं जो आपको नहीं खाना चाहिए। आपके स्वास्त के लिए हानिकर है। और रात्री में भोजन के बाद तुरंत बिस्तर पर सोने के लिए चले जाते हैं। जो आपको नहीं जाना चाहिए। आपको एक घंटा, दो घंटा तहलना चाहिए, मुनरंजन करना चाहिए, फिर सोने जाना चाहिए। आप सौच के बाद साबुन से हाथ नहीं धोते, जो कि आपको धोना चाहिए। आप भोजन से पहले साबुम से हाथ नहीं धोते जो की आपको धोना चाहिए। दोस्तों यदि आप अपने आपको स्वस्त रखना चाहते हैं तो आप सौच को सुबह साम नियमित किजिए। सौच को सुबह साम नियमित करने के लिए अपने आपको स्वस्त रखने के लिए मेरा एक और वीडियो है मोटापा दूर करने का उपाय। इस मोटापे वाले वीडियो को आप अवस्य देखें और हमको पुरा विश्वास है कि आपके सुखी रहने के लिए वो बहुत ही पर साबित होगा दोस्तों इसके बाद मैं आपसे विदा लेता हूँ नमस्कार दोस्तों यह दिये वीडियो पसंद आए तो चैनल मेरी सोच को सब्सक्राइब करने के लिए लाल बटम दबाएं ताकि रोज आने वाले नए वीडियो को आप सबसे पहले देख सकेंए